नमस्कार, गुड मॉर्निंग मेरे दोस्तों। sarkarialertjbsir चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कि मेरे द्वारा आप लोगों को कुछ जानकारी मिलने वाली है जो आप लोगों के जीवन का एक नई ऊर्जा बनकर आएगी, ठीक है। तो आज आप लोगों को मैं BIHAR POLICE से रिलेटेड कुछ जानकारी दे देता हूं। जो BIHAR POLICE कांस्टेबल का जो वैकेंसी आने वाली है उसके बारे में मैं आज आपको अपडेट कराता हूं कि उसमें आखिर आप लोगों को कितना पैसा लगेगा, कब आने वाला है, कैसे भरा जाएगा और कितना सीट है, कितना आरक्षित सीट है, कितना लड़का का सीट है, कितना लड़कियों का सीट है। मैं वो सारे अलग-अलग पार्ट में बता दूंगा कि उसमें कैसे कैसे कितना सीट बांटा गया है और आप लोग को कैसे कैसे फॉर्म भरने हैं। तो मैं इसके बारे में आज आपको जानकारी देने वाला हूँ, तो आप लोग इस वीडियो में बने रहें। बिना समय गंवाए ही मैं आज आप लोग को उसकी जानकारी दे देता हूँ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लें, लाइक और कमेंट करना ना भूलें, ठीक है। क्योंकि आपका एक लाइक और कमेंट से ही मोटिवेशन मिलता है कि मैं आगे भी अच्छा वीडियो और लेकर आऊँ। और कमेंट में ये ज़रूर लिखिए कि इस वीडियो के रिलेटेड और कुछ वीडियो चाहिए तो आप लोग कमेंट में लिख सकते हैं, मैं उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा। आप लोगों को ज़्यादा अच्छी जानकारी दे, देने की मैं कोशिश करूँगा, ठीक है। मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि मेरे द्वारा जानकारी दी गई सारी ही अच्छी हो, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि मैं आप लोगों को बिल्कुल सटीक जानकारी देने में सफल रहूँ, ठीक है। तो मैं अपना वीडियो यहीं से स्टार्ट करता हूं कि BIHAR POLICE ने, BIHAR POLICE का जो कांस्टेबल का जो फॉर्म है वो सूचना जारी कर दिया गया है। हालांकि इसकी डेट अभी नहीं आई है कि कब से फॉर्म की अप्लाई शुरू होती है, लेकिन अभी नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है कि वैकेंसी बहुत जल्द ही आने वाली है। और इसमें आप लोगों को किसी भी बोर्ड से ट्वेल्थ पास होना अनिवार्य है, या संस्कृत बोर्ड हो या फिर मदरसे का बोर्ड हो, किसी भी बोर्ड से आप लोग ट्वेल्थ पास रहेंगे तो आप लोग इस फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल होंगे, ठीक है। और एक बात बता देता हूँ कि इसमें जो फॉर्म भरने का जो फ़ी है अभी इसमें डिफाइन नहीं किया गया है कि इसमें फॉर्म, फॉर्म का फ़ी कितना रहेगा, लेकिन मैं बता देता हूँ कि पिछले बार जो फॉर्म का फीस लगा था वो छः सौ पचहत्तर रुपये का फ़ी कटा था, तो उसके हिसाब से मैं बता दूँ कि इस बार भी करीब करीब वही रहने वाला है। तो छः सौ पचहत्तर रुपये आप लोगों को करीब करीब देना होगा। हालांकि नोटिफिकेशन आने के बाद मैं एक वीडियो और डाल दूंगा। अभी मैं सोचा कि आप लोगों को जानकारी दे दूं कि BIHAR POLICE के जो भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं वो जोर से जोर तोड़ से लग जाएँ, क्योंकि नोटिफिकेशन आ गई है, बहुत जल्द ही आप लोगों को फॉर्म भरने का सु-, जा-, डेट जारी कर दिया जाएगा। लेकिन कब डेट जारी कर दिया जाएगा आप लोग तब तक बहुत लेट हो जाएंगे, इसलिए अभी से ही लग जाइए कि BIHAR POLICE का वैकेंसी आ गई है। तो सोच लीजिए कि बिहार वैकेंसी, BIHAR POLICE की वैकेंसी आ गई है, हम लोग को जोड़ तोड़ से लग जाना है, ठीक है। क्योंकि जब तक डेट नहीं आती, जब तक बच्चे लोग जो है ना वो एक्टिव नहीं हो पाते हैं, तैयारी करते रहते हैं और अपने आप को सोचते हैं कि अभी आने में बहुत देर है, तब तक मैं बहुत तैयारी कर लूँगा। तो ये बहुत बड़ी गलती है कि आप लोग आज से ही लग जाएं कि वैकेंसी आ चुकी है और मैं इसको इस बार झंडा लहरा कर ही रहूँगा।
पूर्वजों से ही कहा जाता है कि भोज के दिन कोहड़ा रोपने से फरने नहीं लगता है, कि, कि इसलिए आप लोग पहले से ही लगे रहिए, इंतज़ार नहीं करिए कि उसी दिन कोहड़ा रोपेंगे और उसी दिन बना के खा लेंगे, ठीक है। क्योंकि उस दिन पढ़ाई स्टार्ट कीजिएगा तो आप लोग को रिजल्ट में परेशानी हो सकती है, इसलिए आज से ही लग जाएँ, थोड़ा जोड़ तोड़ जी जान लगा के लग जाइए कि इस बार आपकी झंडा लहरा देना है, सिपाही बन जाना है, ठीक है। और मैं बता दूं कि इसमें जो सीट है वो इस बार पिछले बार के तहत इस, इस बार बहुत ही ज़्यादा सीट रखी गई है। और इसमें जो सीट की संख्या, इसमें जो सीट की संख्या है वो करीब करीब, इसमें जो सीट की संख्या है वो करीब करीब इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे सीट रखी गई है, है ना। पिछला बार मात्र ग्यारह हज़ार की सीट रखी गई थी, इस बार इस बार इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे सीट है, जिसमें से लड़के लोगों का सीट जो है वो भी अलग है और लड़कियों का सीट भी बुक किया गया है कि इतना में लड़की ही रहेगी, इतना में लड़का ही रहेंगे, ठीक है। उसमें किसी भी कास्ट का लोग आ जाएंगे तो उसी को रखा जाएगा, ठीक है। तो लड़का का जो सीट है इसमें तेरह हज़ार चार सौ अट्ठासी सीट जो है बॉयज़ के लिए फिक्स है, और उसके बाद जो बचा हुआ सीट है वो उनासी सौ तीन, सात हज़ार नौ सौ तीन जो सीट है वो लड़कियों के लिए फिक्स रखी गई है। तो आप सात हज़ार नौ सौ तीन जो सीट है उसमें से कोई फेरबदल नहीं होने वाला है, वो लड़कियों के लिए ही रखी गई है, तो लड़कियां के ही वैकेंसी होगा और लड़कों वाला में लड़कों का ही वैकेंसी होगा, ठीक है। तो कुल मिलाकर इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे सीट इस बार लाई जा रही है, क्योंकि इस बार बहुत ही दुगना करीब करीब इसको मान लीजिए, दुगना से कुछ कम ही है लेकिन करीब दुगना ही इसको मान लीजिए। तो आप लोगों को बहुत ही मेहनत से आप लोग इस बार लग जाइए, ठीक है। और मैं बता दूँ कि इसमें जो एज का समय है वो अठारह से पच्चीस वर्ष रखी गई है, और जो ओबीसी और ईबीसी वाले कास्ट के लोग हैं उनको तीन साल की छूट जो हमेशा किसी भी वैकेंसी मिलती आई है वो इसमें भी आप लोगों को एलिजिबल रहेगी, ठीक है। तो ईबीसी और ओबीसी वाले छात्र को तीन साल के लिए जो छूट है वो मिलेगी। अठारह से पच्चीस साल रखी गई है। अठारह से पच्चीस के बाद जो ईबीसी और ओबीसी वाले कास्ट के लोग हैं उनको तीन साल की छूट मिलेगी। इसके हिसाब से आप लोगों को तीन साल और एज बढ़ा दिया जाएगा, तो अट्ठाईस साल तक आप लोग फॉर्म भर सकते हैं। जिनका एज करीब करीब पार होने वाला है वो अट्ठाईस साल के करीब हैं तो वो इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। और मैं बता दूं एस सी एस टी वालों के लिए तीस वर्ष रखी गई है, मतलब उनको पाँच साल की छूट मिलती है। ई बी सी और ओ बी सी से दो साल ज़्यादा। जो एस सी एस टी के कास्ट के लोग हैं वो तीस वर्ष तक फॉर्म को भर सकते हैं। तो आप लोग के लिए और अच्छी बात है कि तीस वर्ष आप लोग को दिया जाता है, और ओ बी सी या ई बी सी वालों के लिए अट्ठाईस वर्ष दिया जाता है, और जनरल कास्ट के लोगों के लिए पच्चीस साल, पच्चीस तक ही फिक्स है, उसके बाद आप लोग फॉर्म नहीं भर सकते हैं। इसमें जो है आप लोगों को चार परीक्षाओं से गुजरना होगा। तो इसमें जो पहला चरण है वो है आप लोगों को लिखित परीक्षा से गुजरना होगा। लिखित परीक्षा में पास होने के बाद आप लोगों को शारीरिक दक्षता परीक्षा से गुजरना होगा। इसमें आपको पीटी के नाम से भी आप लोग जानते हैं, जो दौड़ होगा, और उसके बाद दौड़ में अगर जो आप आ जाते हैं, दौड़, हाई जंप और गोला फेंक, इस आपको मेडिकल की परीक्षा, जो मेडिकल की परीक्षा पास हो जाते हैं तो आप लोग को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद आपको मेरिट लिस्ट में लाया जाएगा। मेरिट लिस्ट लाने के बाद आप लोग को ज्वाइन कराया जाएगा। तो इसी तरह से चार प्रकार से आप लोग को एग्जाम देकर गुजरना होगा, एग्जाम से गुजरना पड़ेगा। तो आप लोग इसके लिए कठोर परिश्रम करते रहिए, क्योंकि एक नौकरी आजकल के समय में नौकरी मिलना करीब करीब भगवान से भेंट होने के बराबर हो चुका है, तो आप लोग को रात दिन एक करके ही करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि आप लोग को एग्जाम में कोई सहायता करने वाला नहीं है। समय से काम करें तो आप लोग सफलता ज़रूर पाएंगे, ठीक है। तो आप लोग जी जान से लग जाइए, क्योंकि चार परीक्षाओं से गुजरना होगा, ठीक है। और मैं आगे बता देता हूँ कि इसमें आपको फॉर्म भरने के लिए आधार कार्ड होना अनिवार्य है, मैट्रिक और इंटर का मार्कशीट होना अनिवार्य है, जाति आवासीय आय इसकी कोई ज़रूरत नहीं होती, लेकिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय आप लोग को देना होता है, ठीक है। ऑनलाइन करते समय जाति आवासीय आय आपको उसे नहीं मांगा जाएगा, इसकी सिर्फ आपको कैटेगरी पूछा जाएगा कि आप किस कैटेगरी से आते हैं। डॉक्यूमेंट अपलोड करने की ज़रूरत इसमें नहीं है। और जो फ़ोटो और हिंदी इंग्लिश का जो साइन है वो तो आप लोग जानते ही हैं, वो बताने की ज़रूरत नहीं है। फिर मैं बता देता हूँ कि हिंदी इंग्लिश का साइन भी अपलोड करना होता है, ठीक है। और इसमें जो शारीरिक दक्षता जो आप लोगों को पास करना होता है, उसमें जो ऊंचाई होती है उसके लिए आप लोगों को जो पुरुष उम्मीदवार हैं वो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होना चाहिए और एस सी एस टी वालों के लिए एक सौ साठ सेंटीमीटर होना चाहिए। वही आप लोग फीमेल अगर फीमेल से आते हैं तो आप लोग को एक सौ पचपन सेंटीमीटर सारे कैटेगरी के लोगों के लिए लागू है। जनरल, O B C, E B C या फिर एस सी एस टी सारे लोगों के लिए एक सौ पचपन सेंटीमीटर ही आपको देना होगा। जो छाती का फुलाव है वो केवल पुरुषों के लिए लागू है, उसमें आप लोगों को इक्यासी से छियासी सेंटीमीटर का आप लोगों को जांच किया जाएगा और एस सी एस टी वालों के लिए उनासी से चौरासी, मतलब इक्यासी सेंटीमीटर बिना फुलाए होना चाहिए और छियासी सेंटीमीटर फुलाकर होना चाहिए। और उनासी सेंटीमीटर जो है आप लोगों के लिए उनासी सेंटीमीटर आप लोगों को बिना फुलाए होना चाहिए और चौरासी सेंटीमीटर आप लोग फुलाने के बाद होना चाहिए। तो ये सब आप लोग खुद से भी घर पर ही जांच कर सकते हैं, तो आप लोग जांच कर लीजिएगा अच्छे से। दौड़ जो आपकी होगी वो बॉयज़ लोगों के लिए होगी, बॉयज़ लोगों के लिए दोनों की दौड़ होगी, ठीक है, लेकिन बॉयज़ लोगों के लिए जो है वो 1.6 किलोमीटर की दौड़ 6 मिनट में पूरा करना होगा, ठीक है। 1.6 किलोमीटर की दौड़ जो है वो 6 मिनट में आपको पूरा करना पड़ेगा, वो पुरुषों के लिए है। और लड़कियों के लिए जो है वो 1 किलोमीटर की दौड़ मात्र 5 मिनट में दौड़ पूरी करनी पड़ेगी। लड़कियों के लिए 1 किलोमीटर की दौड़ 5 मिनट में पूरी करनी है, ठीक है। और जो गोला फेंक होता है, जो मैंने पहले ही बताया था, गोला फेंक भी होता है इसमें। गोला फेंक वो आप लोगों को 16 फीट तक फेंकना होगा बॉयज़ लोगों के लिए, और गर्ल्स लोगों के लिए 12 फीट तक के लिए वो गोला फेंकना होगा, ठीक है। इसके लिए भी आप लोग घर पे भी प्रैक्टिस कर सकते हैं कि हम कितना दूर तक गोला फेंकते हैं, और अगर जो वहाँ तक नहीं पहुँचती है तो आप लोग आज से ही गोला फेंकने का रिवाइज करते रहें। 10 दिन में, 15 दिन में वो समय आ जाती है, हैबिट हो जाएगा तो आप लोगों को आसानी होगी फेंकने में। जो हाई जंप है इसमें लॉन्ग जंप नहीं होती है। हाई जंप जो है वो बॉयज़ लोगों के लिए 4 फीट रखी गई है और गर्ल्स लोगों के लिए 3 फीट रखी गई है। तो आप लोग ये सब पहले से ही शुरू कर दें, पढ़ाई के साथ साथ ये भी करते रहें तो आप लोगों को बहुत ही आसान हो जाएगा नौकरी पाना।
तो मैं आज यही वीडियो इतना ही तक आप लोगों को बताना चाहता हूँ। अगर जैसे ही नोटिफिकेशन जारी किया जाता है मैं आप लोगों को फिर से वीडियो बना के दे दूँगा कि इसमें आप लोगों को कैसे फॉर्म भरना है। लाइव आपको बताऊंगा मैं कि कैसे फॉर्म भरना है। आप खुद से भी घर पे ही फॉर्म भर सकते हैं, कहीं साइबर कैफे नहीं जाने की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन आप लोग मेरा चैनल को आप लोग सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, तभी आपको जानकारी मिलेगी, ठीक है। तो इस वीडियो देखने के बाद आप लोग इस वीडियो में आप लोग कैसा जानकारी मिला, कैसा लगा, जानकारी ठीक थी या नहीं थी, आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। क्योंकि मैं आप लोग को कमेंट पढ़कर ही आप लोग को जवाब दूंगा और उसी के हिसाब से मैं अगला वीडियो लेकर आऊँगा, ठीक है। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए, जब तक के लिए फॉर्म नहीं आ जाती है उसके फॉर्म को आते ही मैं आप लोग को इसका जानकारी दे दूंगा। तो मैं अब यहाँ से विदा चाहता हूँ। नमस्कार।